देश बासियों नमस्कार चोहत्तोरियों एगणत अंत्र दिवस की पूर्वसंधा पर देश और विदेश में रहने वाले आप सबी भारत के लोगों को में हार दीख बधाई देती हूं संभिधान के लागु हने के दिन से लेकार आज तक हमारी जात्रा अध्भूत रही है और इससे केई अन्यो देशों को प्रेरणा मिली है प्रतेक नागरिक को भारत की गोर्व गाथा पर गोर्व का अनुभव हता है जोब हम गुणतंत्र दिवस मनाते हैं तो अब एक राष्ट्र के रूप में हमने मिल जुलकर जो उपलब्धिया प्राप्त की है उनका हम उस्षब मनाते हैं भारत विश्च की सबसे पुरानी जीवन्त सभ्योताओं में से एक है भारत को लगतंत्र की जननी कहा जाता है फिर भी हमारा आधुनिक गणतंत्र युवा है सतंत्रता के प्रारंभिक बर्ष में हमें अन्गिनित चुनतियों और प्रतिकुल परिस्थितियों का सामना कार्ना पड़ा लंबे विदेशी सासन के उनेक बुरे परिणाम में से दो कुप्रभाप थे भयंकर गरिवी और निरक्ष्यरता फिर भी भारत अभीचली त्रहा आसा और विश्वास के साथ हमने मानव जाती के इतिहास में एक अनुठा प्रयोग सुरू किया इतनी वड़ी संख्या में इतनी विविद्वताओं से भरा जनसमुदाए एक लगतांत्रों के रूप में एक जुट नहीं हुआ था एसा हमने इस विश्वास के साथ किया कि हम सोब एक ही है और हम सोबी भारत्या है इतनी सारे पंथो और इतनी सारी भासाओं ने हमें विवाजीत नहीं किया है बलकि हमें जोडा है इसलिए हम एक लगतांत्री गणतांत्रों के रूप में सफल हुए हैं एही भारत का सार्तत्त है ये सार्तत्त संभिधान के केंद्र में रहा है और समय की कशोटी पर खरा उत्रा है सतंत्रता संग्राम के आदर्शों के अनुरूप हमारा गणतंत्रों को आधार देने वाला संभिधान बना महत्मा गांधिके नेत्रुत्त में राष्टिय अन्दलन का उद्देशो सतंत्रता प्राप्त का ना भी था और भारतियो आदर्शों को फीर से स्थापित का ना भी था उन दोसकों के संघर्ष और बलिदन ने हमें नाके बल बिदेशी सासन से बलकी थपेगे मुल्यों और संक्रिण विश्चो दुरुष्टिकन से भी आजादी दिलाने में मदद की सांती, बंधुता और समानता के हमारे सदियों पुराने मुल्यों को फीर से अपनाने में क्रांतिकारियों और सुधारों को ने दूर्तुर्शी और आदर्शबादी विभुतियों के साथ मिल कर काम किया जिनलोकोंने आधुनिक भारत्यों चिन्तन धारा को प्रभाहो कि दिया, उन्होंने आन भद्राहा क्रतवयंतु विश्वत हो, और ठात हमारे पास सभी दिशाओं से अच्छे विचार आए, के बईदिक उपदेश के अनुसार प्रगतिसिल विचारों का भी स्वागत किया लंबे और गोहन विचार मन्थन के प्रिणाम सुरुप हमारे संभीधान की संग्रचना हुई, हमारा ए बुनिया दी दस्ताबेज, दुनिया की सबसे प्राचिन, जीवन्त सभ्यता के मानवतावादी दर्शन के साथ-साथ आधुनिक विचारों से भी प्रेरित है, हमारा देश बाबा साहे भीम्राव आम्बेदकर का सदे बुरुनि रहेगा, जिन्हने प्रारुक समिती की अज्धक्यता की और संभीधान को अंति मुरूप देने में महत्तो पुल्ण भूमिका निभाई। जिन्हने संभीधान निर्माण में सभायता की थी। हमें इस बात का गर्भ है कि उस संभीधान सभा के सज्धाच्चने भारत के सभी चेत्रो और समुदायो का प्रतिने धित्तो किया। संबिधान निर्माण में सभाकी पंद्रह महिलास जश्यों ने भी जगदान दिया। संबिधान में निहित आदर्शों ने निरंतन हमारे गणतंत्र को रहा दिखाई है। इस अवधी के दोरान भारत एक गरीब और निरख्यो राष्ट्र की स्तिती से आगे बढ़ते हुए बिश्यों मंच पर एक आत्मविश्वास से भरे राष्ट्र का स्थान लेल चुका है। संबिधान निर्माताओं की सामुहिक बुद्धि मत्ता से मिली मार्गदर्शन की बिना प्रगती संभव नहीं थी। बाबा साहिब आम्वेतकोर और अन्यो विभुतियों ने हमें एक मानचित्र तोथा एक नोईतिक आधार प्रदान किया। उस रहा पर चलने की जीमिदारी हम सब की है। प्यारे देशबासियों, सर्वद्धोई के हमारे मिशन में आर्थिक मंच पर हुई प्रगती सबसे अधिक उस्सहोजनक रही है। पिछले साल भारत दुनिया की पांचमी सबसे बड़ी और्त वेवस्ता बन गया। ए उल्लेक करना जरूरी है कि ए उपलब्धी आर्थिक अनिशितता से भरी बईसिक प्रुष्ट भूमी में प्राप्त की गई है। बईसिक महामारी चोथे बर्स में प्रवेश कर चुकी है और दुनिया के अधिकांस हिस्चों में आत्तिक बिगास पर इसका प्रभा पड़ रहा है। शुर्वाती दर में COVID-19 से भारत की अर्थ वेवस्ता को भी कफी ख्योती पहंची। फिर भी सक्ष्यम, नेत्रुत्तो और प्रभावी संगर्श सिलता के बल पर हम सीग्रही मंदी से बाहर आगिये। और आपनी विगास यात्रा को फिर से शुरू किया। अर्थ वेवस्ता के अधिकांस केत्र आप महामारी के प्रभाव से बाहर आगिया है। भारत सबसे तेजी से बढ़ते हुए बड़ी अर्थ वेवस्ता में से एक है। ओ सरकार्दारा समय पर कियेगे सक्रियों प्रियासों द्वारा की संभव हो पाया है। इस संधर में आत्मनिर्वर भारत अभियान के प्रति जोन समान्यों के बीच बीशेस उस्याहों देखा जा रहा है। इसके आलावा विभिन्य चेत्रों के लिए बीशेस प्रस्षाहों जोजनाय भी लागू की गई है। ये बड़े ही संतस के विशोय है कि जो लोग हासिय पर रह गये थे उनका भी जोजनाय और कार्योक्रम में समाबेश किया गया है। तो था उनकी मदद की गई है। माज 2020 में घशित प्रधानमंत्री गरीब कल्लान अन्य जोजना पर अमल करनते हुए। सरकार ने उस समय गरीब परिवारों के लिए खाद्यो सुरख्या सुनिश्चित की जोब हमारे देशबासी COVID-19 की महामारी के कारण और कस्मात उत्पर्न हुए आर्थिक ब्यवधान का सामना कर रहे थे। इस सुहायता की बज़े से किसी को भी खाली पेट नहीं सोना पड़ा। गरीब परिवारों के हीत को सर्वपरी रखते हुए इस यजोना की अवधी को बार बार बढ़ाया गया तो था लगबग 81 क्रोर देशबासी लाभननीत होते रहे। इस सुहायता को आगे बढ़ाते हुए सरकार ने गशना की है कि बर्स 2023 के दोरान भी लाभर्थियों को उनका मासिक राशन मुक्त में मिलेगा। इस अइतिहासिक कधम से सरकार ने कमजर बर्गों को आर्थिक विकास में सामिल करने के साथ-साथ उनकी देगवाल की जमेदारी भी ली है। हमारे अर्थ व्यवस्ता का आधा सुदूर हने के कारण हाम उपयोगी प्रयासों का सिल्सिला शुरू करने और उसे आगे बढ़ाने में सक्यम हसके। हमारा अंतिम लख्य एक एसा बाताबरण बनाना है जिससे सभी नागरिक व्यक्तिगोत और सामोहिक रूप से आपनी बास्तोमिक चमताओं का पूरा उपयोग करे और उनका जीवन फले फुले। इस उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए सिख्या ही आधार सिला तियार करती है। इसलिए राष्ट्यों सिख्यानिती में महत्तो कांग की परिवर्तन किये गे हैं। सिख्या के दो प्रमुक उद्देश्यों कहें जा सकते हैं। पहले आर्थिक और समाजिक सक्षक्तिकरण और दूजरा सत्यों की खोज। राष्ट्यों सिख्यानिती इन दोनों लख्यों को प्राप्त कारने का मार्ग प्रसोस्त करती है। यह निती सिखार्थियों को एकिसी सधी की चुनतियों के लिए तेयार करते हुए हमारी सफ्व्यता पर आधारित ज्ञान को समकालिन जीवन के लिए प्रासंगीक बनाती है। इस निती में सिख्या प्रक्रिया को बिस्तार और गेहराई प्रदान करने के लिए प्रद्दग्गीकी की महत्तो प्रुनभूमिका को रेखांकित किया गया है। हमें COVID-19 के शुरुआती दर में ये देखने को मिला कि प्रद्दग्गीकी में जीवन को बदलने की संभा बनाए होती है। डिजिटल इंडिया मिशन के तहट गाउं और सोहर की दूरी को समाप्त करके सुचना और संचार प्रदग्गीकी को समावेशी बनाने का प्रयास किया जा रहा है। दूर दरज के स्थानों में अधिक से अधिक लोग इंटरनेट का लाब उठा रहे हैं। बुनियादी धांच में हुए बिश्तार की सोहयता से सरकारधरा उपलोप्त कराये जा रहें। बिभिन्न प्रकार की सेवाएं लोगों को प्राप्त हो रहा है। हम विज्ञान और प्रदग्गी के छेत्र में आपनी उपलोध्यां पर गर्भ का उनुपब कर सकते हैं। अंतरिक प्रदग्गी के छेत्र में भारत गिनेचनिय अग्रणी देशों में से एक रहा है। इस छेत्र में काफी समय से लंबीत सूधार किये जा रहा है। और आप नीजी उद्योमों को इस विकास जात्रा में सामिल होने के लिए अमंतरित किया गिया है। भारत ये अंतरिक जात्रियों को ले जाने के लिए गोगन यान कार्यक्रम प्रगति पर है। ये भारत की पहली मानवजुक्त अंतरिक उडान होगी। हम सितारों तोख पहंचकार भी आपने पाउं जमिन पर रखते हैं। भारत का मंगल मिशन और साधन महिलां की एक टीम द्वारा संचालित किया गिया था। और अन्यों चेत्रों में भी बहनों और बेटियां आप पीछे नहीं है। महिला सवस्वत्तिकरण तथा महिला और पूरुष के बीच समानता आपके बल नारे नहीं रहे गए है। हमने हाल के बुर्षों में इन आधर्सों तोख पहंचने की दिशा में काफी प्रगति की है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान में लोगों की भागीदारी के वल पर हार कार्यों चेत्रों में महिलाओं का प्रतिनिधित्त बढ़ रहा है। राज्यों की आपनी जात्राओं, सिख्ण संस्तानों की कार्योक्रमों और प्रफेशनास के विभिन्न प्रतिनिधि मंडल से मिलने के दोरान में युवद्यों के आत्म विश्वा से बहुत प्रभावित होती हूँ। मेरे मन में कोई संदेह नहीं है कि महिलाओं की आने वाले काल के भारत को सोरूप देने के लिए अधिक्तम योगदान देंगे। योदि आधि आवादी को राष्ट निर्मान में आपनी स्ट्रेस्टतम चमता की अनुसार योगदान करने की अबरसर दिया जाए। तो था उन्हें प्रसाहित किया जाए। तो ऐसे कौन सा चमतकार है जो नहीं किया जा सकता है। सशक्तिकरण की यही द्रिष्टी अनुसुचित जातियों और अनुसुचित जनजातियों सहीत कमजोर बर्गों के लिए सरकर की कार्य प्राणी का मार्गदर्शन करती है। बस्तव में हामारा उद्देश ना के बल उन लोगों के जीवन की बाधाओं को दूर करना और उनके बिगास्क में मदद करना बलकि उन समुदाई से सिखना भी है। विशेश रूप से जनजातियों समुदाई के लोग परियावरण की रख्या से लेकार समाज को और अधिक एक जुट बनाने तक एई छेत्रों में सीख दे चकते हैं। प्यारे देशपासियों, सासन की सभी पहलियों में बदलाव लाने और लोगों की रचनात्मक उर्जा को उजागर करने के लिए हाल के बर्सों में कियेगे प्रयासों की शुरूंखोडा के परिणाम सरूप आप विश्व सुमुदाई भारत को सौनमान की नई दृस्टी स से देखता है, विश्व के विभिनमंच पर हमारी सक्रियता से सकरात्मक बदला आने सुरू हो गया है, विश्व मंच पर भारत ने जो सनमान और जित किया है, उसके फोल सरूप देश को नई अपसर और जमीदरियां भी मिली है, जैसा कि आप सब जानते हैं, इस बर्स भार जी ट्वेंटी देशों के समुहों की अध्यक्यता कर रहा है, विश्व बंधुत्तों के आपने आदर्श के अनुरूप हम सभी की सांती और समुरुधी के पक्यधर है, जी ट्वेंटी के अध्यक्यता एक बेहतर विश्व के निर्मान में, योगदान है तु भारत को अत् पुर्ण भूमी का प्रधान करती है, इस परकार जी ट्वेंटी की अध्यक्यता लक्तंत्रों और मल्टिलेटराजेजिम को बढ़ावा देने का अच्छा अपसर भी है और साथी एक बेहतर विश्व और बेहतर भविश्व को स्वरूप देने के लिए उचित मौंच भी है मुझे विश्व से कि भारत के नेत्रुत्तों में जी ट्वेंटी अधिक न्याय परक और स्थिर्था पुर्ण विश्व विवस्ता के निर्माण के आपने प्रयासों को और आगे बढ़ाने में सफल होगा जी ट्वेंटी के सदस्यों देशों के कूल मिलाकार विश्व की आवादी में लगभग दो तिहाई और ग्लोबाल जीडिपी में लगभग पच्चासी प्रतिसद हिस्सा है इसलिए ए वैसिक जुनतियों पर चर्चा करने और उनके समाधान के लिए एक आदर्स मंच है से बढ़ना है बशिक तपमन बढ़ रहा है और मौसम में बदलाओं के चरम रूप दिखाई पड़ रहा है हमारे समने एक गंभीर दुविदा है अधिक से अधिक लोगों को गरीबी से बाहर निकालने के लिए आर्थिक विकास जोरूरी है लेकिन इस विकास के लिए फोस को सोहन करना पड़ता है उर्जा के बोईकड़्बिक स्रोतों को विक्सित करना और लकप्रियों बनाना भी एक समाधान है भारत ने सोर और ज्या और इलेक्ट्रिक बाहनों को नीतिको प्रस्षाहन देकार इस दिशा में सारानिय कदम उठाया है हाला कि बशिक्षत तरफर बिक्सित देशों द्वारा टेक्नोलोजी ट्रांसपर और वित्तिय सोहायता के जरिये उभर्ती हुई अर्थ व्यवस्ताओं को सोहायता प्रदान कारने की आवस्य क्या है विकास और पर्यावरण के बीच संतुलन बनाए राखने के लिए हामें प्राचिन परमपराओं को नेई द्रूस्टी से देखना होगा हामें अपनी मूलभूत प्राक्थमिताओं पर भी पुनरविचार कानना होगा परमपरागत जिवन मुल्लों के बग्यानिक आयामों को समझना होगा हामें एक बार फिर प्रकुर्ती के प्रती सन्मान का भाव और अनन्त ब्रम्हांडो के समुक बिनम्रता का भाव जाग्रत करना होगा मैं इस बात पर ध्यान अकर्शित करना चाहूंगी कि महात्मा गांदी आधोनिक यूग के सच्चे भविश्य द्रस्टा थे क्योंकि उन्होंने ओनियंत्रित अध्यकराण से होने वाले आपदाओं को पहले ही भाव लिया और दुनिया को अपने तोर तरीको को सुधान्य के लिए सोच्चेत कर दिया था अगर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे इस धर्ति पर सुख मई जीवन बिता है तो हमें अपनी जीवन सोईली को बदलने की ज़र्रत है इस संधर में सुझाएगे परिवर्तन में से एक बदल भजन चे समंधित है मुझे यह जानकर प्रसंता हुई है कि संजुद राष्ट ने भारत के सुझाओ को सिवकर किया है और बर्ष दो हाजार तेज को दा इंटरनेशनल इयर अब मिलर्स गोशित किया है बाजरा जैसे मोटे आनाज हमारे आहार के मुख्योतत हुआ कारते थ है एसे आनाज परियावरण के अनुकूड है क्यूंकि उनकी उपज कोमपानी में ही हो जाता है यह अनाज उच्चस्तर का पसण भी प्रदान करते हैं योदि अधिक से अधिक लोग मोटे आनाज को भजन में सामिल करेंगे तो परियावरण सोरक्षन में स्वहायता होगी और लोगों के सास्त में भी सुधार होगा गणतंत्र का एक और वर्ष बित चुका है और एक नाया वर्ष शुरू हो रहा है यह अभुद्पुर्व परिवर्तन का दोर रहा है महामारी के प्रकप से दुनिया कुछ ही दिनों में बदल गई थी पिछले तीन बर्ष के दोर जो भी हमें लगा कि हमने वायरोस पर काबू पा लिया है तो वायरोस फिर किसी बिकृत रूप में वापस आ जाता है लेकिन आप इस से घबराने का कोई जो रोत नहीं है क्यूंकि हमने ए समुझ लिया है कि हमारा नेत्रुतो हमारे बग्यानिक और डक्टर हमारे प्रसाश और कोरोना योध्या किसी भी स्तिती से निपटने के लिए हार संभव प्रयास करेंगे। साथ ही हमने ये भी शिखा है कि हम अपनी सुरोख्या में कमी नहीं आने देंगे और सोतर्क भी रहेंगे। प्यारे देशपासियों, विभिन्य छेत्रों में कारियरत, कोई पिढियों के लोग हमारे गणतंत्र की आपतों की विकास गाथा में अमुल्य जगदान के लिए प्रसंगशा के पात रहें। मैं किसानों, मजदूरों, वज्यानिकों और इंजिनियरों की भूमिकाओं की सराना करती हूँ, जिसकी सामुहिक सक्ती हमारे देश को जई जवान, जई किसान, जई विक्यान, जई अनुसंधन की भावना के अनुरूप आगे बढ़ने में सक्यम बनाती है। मैं देश की प्रगती में योगदान देने वाले प्रत्यक नागोरिक की सराना करती हूँ। भारत की संस्कृती और सभ्यता के अग्रदूत प्रवासी भारतियों का भी मैं अभिवादन करती हूँ। इस अभजोर्पर मैं उन बहादूर यवानों की विशेश रूप से सराना करती हूँ। जो हमारी सिमाओं की रख्या करते हैं। और किसी भी त्याक तथा बलिदान के लिए सोदेव तेयार रहते हैं। देशवासीय को आंतरिक शुरख्या प्रदान का ने वाले समस्त और्धसॉनिक बलों, तो था पुलिस बलों के बहादुर जोबानों की भी मैं सराना करती हूँ। हमारी सेनाव और दोसोनिक बोलों तो था पुलिस बोलों के जीन भीरों ने कर्ट्यब निभाते हुई आपने प्राणों की आहुती दी है उन सब को में साधर नमन करती हूँ मैं सबी प्यारे बाच्चों को उनके उज्जोल भविष्चों के लिए रुदोई से आशित बात देती हूँ आप सबी देश बासियों के लिए एक बार फिर में गणतंत्र दिवस के हार्दिक सुबकामनाई व्यक्त करती हूँ धन्यबाद जय हिंद जय भारत आप्छों कोई प्यारे बासर रुद आब एाज सबीप्र नाव कि लिएता हु प्योटिशन्जी वडिप्ल प्रेश लाद टीजे ती सम्सक्र टी चानि अस्ट्षी इंट वड्य आप नह framework में टर अटमक+, लोग ranking प्युदा बहिए नाप्ट जिए लूर इए लिए रगजुमे के लिए हुषिए बाट इन शरी हिर्भ फिर्फिटी का यह दो विचिति हैंने सेषिटे सेथेंगे लिए इनीज्टा कि बाट इनीजिए लिए तॉए इमीजिए इनीजिए इंगे कोई पो यह दे बाट अना दिनीज दे लिए, हो अजर mine are charts, we face countless challenges and adversities. Very high levels of poverty and illiteracy were just the two many ill effects of the long foreign rule. Yet, the spirit of India was undetrored. With hope and confidence, we begun an experiment unique in the history of humankind. लगा भूलष बजलिट मुल्टिट इस बीड़े बार्विल में तोगे तो उन्दीन राम साम प्रेडेट के जिसा उन्दीनारे समें इस सुन राम फ्रेड़ी कमें उन्दीनारे कि रहं ठोची हैं आ vrij असे बाफ बाफ बाही जाते वयर के स्टिफित के लाफ जानीब प्हूटाव के कामुट भानारी के साथा जाते लुका लाफ बाफ टोर्श जाते हुंजी के, लुप ऽवा मात्मा गándरीडि पुरह लाफट साथा ब इस zichयर बेंढ गज्याते हैं झाहत mano बाहरीश के फिसे की अड बार ऑ की इस ते ऑन अन्यज़ूर ठोके इस वों बतानो सब्सक्राव स कर्या हरे की यह अज़िवै आप पिस्थ बी and equality. Those who shaped the modern Indian mind also welcomed progressive ideas from abroad. Following the Vedic advice, ānvhadraha, kratavayantu vishyotoh, let noble thoughts come to us from all directions. A long and profound thoughts process culminated in our constitution. Our founding document is inspired हिए प्रशार्ट भी ताप रुट्र एब ताइन्च कि भीच कलाम है थाफ्साइड टॉट्र काया है पुट्पर लागल यह थाजनी थार कि अधना थार्ट अवांटार लेधना थाफ्स प्रभ ट्टॉट कर व् लिधना टोटीनि ताइन कीज़।िध ट्रॉट घॉटिक On this day, we should also remember the role of jurist B. N. Rao, who had prepared the initial draft, and other experts and officers who helped in making of the constitution. We are proud of the fact that the members of that assembly represented all regions and communities of India, and that they included 15 women too. Their vision as enshrined in the constitution has been continuously guiding our republic. During this period, India has been transformed from the largely poor and illiterate nation into a confident nation marching on the world stage. This would not have been possible but for the collective wisdom of the constitution makers guiding our path. While Baba Saheb Ambedkar and others gave us a map and a moral framework, the task of walking that path remains our responsibility. We have largely remained true to their expectations, and yet we realize that much remains to be done to realize Gandhiji's ideal of Swarvadhyaya, the upliftment of all. Yet, the progress we have made on all fronts is encouraging. Dear fellow citizens, in our mission of Swarvadhyaya, the most encouraging has been the progress made on the economic front. Last year, India became the fifth largest economy in the world. It needs to be underlined that this achievement comes against the backdrop of high economic uncertainties around the world. The pandemic has entered the fourth year, affecting economic growth in most parts of the world. In its initial phase, Covid-19 also hurt India's economy badly. Yet, guided by our able leadership and driven by our resilience, we soon came out of the downturn and resumed the growth saga. Most sectors of the economy have shaken up the pandemic effect. India has been among the first growing major economies. This has been made possible by timely and proactive interventions from the government. The Atmanirvar Bharat Initiative in particular has evoked great response among people at large. There have also been sector-specific incentive schemes. It is a matter of great satisfaction that those on the margins have also been included in the schemes and programmes. And they have been helped in tiding our difficulties. By implementing the Pradhan Mantri Garip Kuala and Anya Jajana announced in March 2020, the government ensured food security for poor families at a time when the country was facing economic disruption in the wake of unprecedented outbreak of Covid-19. Because of this help, no one had to go hungry, keeping the welfare of poor families paramount. The duration of this scheme was extended successively, benefiting about 81 crore fellow citizens. Further extending this assistance, the government has announced that even during the year 2023, the beneficiaries will get their monthly ration free of cost. With this historic move, the government has undertaken the responsibility of caring for the weaker sections, while also enabling them to benefit from economic development. With the economy on a sound footing, we have been able to begin and carry forward a series of praiseworthy initiatives. The ultimate goal is to create an environment in which all citizens can individually and collectively realise their true potential and prosper. As education builds the right foundation for this purpose, the national education policy has introduced ambitious changes. It rightly addresses the two-fold aims of education as an instrument of economic and social empowerment and as a means to explore truth. The policy makes our civilizational lessons relevant for contemporary life, while also preparing the learner for the 21st century challenges. The national education policy appreciates the role of technology in expanding and depending on the learning process. As we have come to realise since the early days of COVID-19, technology offers life-changing possibilities. The Digital India Mission is striving to make information and communication technology inclusive by bridging the rural-alban divide. More and more people in far-flung places have been reaping the benefits of the internet and are receiving a variety of services provided by the government as the infrastructure expands. We have reasons to be proud of our achievements in the domain of science and technology. India has been among the handful of pioneers in space technology. As long-pending reforms in this sector are underway, private enterprises are now invited to join the quest. The Gaganyan program to carry Indian astronauts into the space is under progress. This will be India's maiden human space flight. Yet, even as we reach out to the stars, we keep our feet on the ground. India's Mars mission was powered by a team of extraordinary women. And our sisters and daughters are not far behind in other areas too. Women's empowerment and gender equality are no longer mere slogans as we have made great progress towards these ideals in recent years. With people's participation in Vetivacha Vetipadha campaign, women's representations have been rising in every sphere of activity. During my visits to various states, educational institutions and while meeting delegations of various professionals, I am amazed by the confidence of young women. I have no doubt in my mind that they are the ones who will do most to save tomorrow's India. What miracles cannot be achieved if this half of the population is encouraged to contribute to nation building to the best of their ability? The same vision of empowerment guides the government's approach to the marginalized communities, including the scheduled caste and scheduled tribes. In fact, the aim is not only to remove hurdles and help them in development, but also to learn from them. Tribal communities in particular have reached lessons to offer in many areas ranging from protecting the environment to making the society more cohesive. Dear fellow citizens, as a result of a series of initiatives in recent years to transform all aspects of governance and unleash creative energies of people, the world has started to look at India with a new sense of respect. Our interventions in various world forums have started making a positive difference. The respect that India has earned on the world stage has resulted in new opportunities as well as responsibilities. This year, as you know, of universal brotherhood, we stand for peace and prosperity of all. Thus, the G20 presidency is an opportunity to promote democracy and multi-literalism and the right forum for shaping a better world and a better future. Under India's leadership, I am sure G20 will be able to further enhance its efforts to build a more equitable and sustainable world order. As G20 represents about two-thirds of the world population and around 85% of global GDP, it is an ideal forum to discuss and find solutions for global challenges. To my mind, global warming and climate change are the most pressing among them. Global temperatures are rising and incidents of extreme weather are increasing. We are faced with the dilemma to lift more and more people out of poverty. We need economic growth, but that growth also comes from fossil fuel. Unfortunately, the poor bear the brand of global warming more than others. Developing and popularizing alternative sources of energy is one of the solutions. India has taken a commendable lead in the direction by giving a policy push to solar energy and electric vehicles. At the global level, however, emerging economies need a helping hand from advanced nations in the form of technology transfer and financial support. To maintain the balance between development and environment, we have to look at the ancient traditions with a new perspective. We need to reconsider our basic priorities. The scientific aspects of traditional life values have to be understood. We must once again rekindle that respect for nature and humility before the vast universe. Let me state here that Mahatma Gandhi was a true prophet of our times. As he first saw the calamities of indiscriminate industrialization and cautioned the world to mend its ways. We need to modify our lifestyle. If we want our children to live happily on this fragile planet, one of the changes suggested pertence to food. I am happy to note that the United Nations accepted suggestion from India and declared 2023 as the International Year of Millers. Millers were essential ingredients of our diet and they are making a comeback among sections of society. Coarse grains like Millers are eco-friendly as they require less water to grow and yet they provide high levels of nutrition. If more and more people turn to millers, it will help conserve ecology and also improve health. One more year has gone by for the Republic and another year commences. It has been a time of unprecedented change. With the outbreak of the pandemic, the world had changed within a matter of days. During these three years, whenever we have felt that we have finally put the virus behind, it raises its ugly head. However, there is no need to panic because we have learned in this period that our leadership, our scientists and doctors, our administrators and corona warriors will make every possible effort to meet any situation. At the same time, each of us has also learned to not let our guard down and remain alert. Dear fellow citizens, generations of people working in different fields deserve praise for their invaluable contribution in the development story of our Republic so far. I commend the roles of farmers, workers, scientists and engineers whose combined strength enables our country to live up to the spirit of joy-jawan, joy-kishan, joy-vijyan, joy-anusandhan. I appreciate every citizen who contributes to nation's progress. I also convey my greetings to our diaspora, the great ambassadors of India's culture and civilization. On the occasion of Republic Day, I convey my special appreciation to our Joans who guard our borders and are ready to make any sacrifice for the country. I also express my appreciation for all the brave soldiers of paramilitary forces and police forces who provide internal security to their fellow citizens. I salute all the brave hearts of our armed forces, paramitary forces and police forces who let down their lives in the line of duty. I convey my blessings to all the dear children for their bright future. Once again, I extend my best wishes to all of you on this Republic Day. Thank you. Joy-in. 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 Joy-in.